जो लोग नहीं जानते हैं उनको बता दें कि बांग्लादेश ने जो ड्रोन तैनात किया है उनका नाम है बायरकट्टर टीबी टू, जो कि तुर्की द्वारा निर्मित है। और भारत जिस ड्रोन को तैनात का है उनका नाम है हेरोन, जो कि भारत के दोस्त देश इजराइल द्वारा निर्मित है। और यदि बांग्लादेश के ड्रोन्स को एक मोटरसाइकिल से तुलना की जाए तो जो ड्रोन्स भारत तैनात करने की सोच रहा है उसकी हैसियत एक कार के बराबर है। यानी कि एक मोटरसाइकिल और एक कार में कितना ज्यादा फर्क होता है, इसकी हैसियत और ताकत का अंदाजा आप लगा सकते हैं।
बड़ी डेवलपमेंट हुई है कि बांग्लादेश ने अपने बॉर्डर के ऊपर Turkish made Bayraktar T B two drone जो है वो डिप्लॉय किए हैं। इसको रिजेक्ट भी किया गया है। इंडिया जो है वो ज़ाहिर बात है हैज़ द कैपेसिटी कि इंडिया के पास जो ड्रोन्स हैं वो ज़ाहिर बात है तगड़े ड्रोन्स हैं, ठीक है जी।
टीबी टू बायरख्तर क्या है? टीबी टू बायरख्तर ये ड्रोन्स हैं, मैन्युफैक्चर्ड इन टर्की हैं। ये बारह ड्रोन बांग्लादेश ने ऑर्डर करे थे, छह ऑपरेशनलाइज हो चुके हैं और बाकी आ रहे हैं। मुझे लगता है कि शायद बांग्लादेश को कुछ ऐसा पता है जो आपको हमें नहीं पता। मुझे ऐसा लगता है कि शायद बांग्लादेश को एक्चुअली खतरा महसूस, क्योंकि देखिए जब आर्मी की मूवमेंट होती है, मैं इंडियन आर्मी की बात कर रहा हूं यहां पे, राइट, जब आर्मी की मूवमेंट होती है तो सबसे पहले जो सरहद पार चूहे होते हैं उनके बीच में हलचल होती है।
और ये जो जिसे आप कहते हैं ना कि ये कोई आसान <laughs> चीज़ नहीं होती। आ, इंडिया ने रिसेंटली आपको पता है थर्टी वन आर्म ड्रोन्स खरीदे थे अमेरिका से अभी, ठीक है जी, चार बिलियन डॉलर की ये सेल थी। तो लेकिन बांग्लादेश ने ये क्यों लगाए हैं, सवाल ये पैदा होता है।
जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, बांग्लादेश अपनी औकात से बहुत आगे बढ़ के भारत को एक तरीके से प्रवोक करने की कोशिश कर रहा है। जितना प्रवोक करने की कोशिश, जितना चहल पहल बांग्लादेशी सेना और बांग्लादेश के लोग मचा रहे हैं, उसका अगर दस परसेंट भी भारतीय सेना ने कर लिया तो शायद नक्शा ही खत्म हो जाए बांग्लादेश का। फिर म्यांमार बचेगा भारत के बाद, सीधा बांग्लादेश गायब हो जाएगा। दस परसेंट भी अगर बीएसएफ ने एक्शन ले लिया। अब खबर निकल के सामने आई कि टर्किश मेड ड्रोन जो इन्होंने बारह खरीदे से खरीदे थे, उनमें से छह भारतीय बॉर्डर पे लगा दिए। इनके दो ही बॉर्डर है, एक म्यांमार बॉर्डर है, एक बांग्लादेश भारत बॉर्डर। भारतीय बॉर्डर पे इन्होंने छह ड्रोन लगा दिए। अब भारत ने भी जवाबदेही करते हुए हेरोन्स, जो कि आपको कंपैरिजन करके आगे बता ही दिया गया कि अगर बांग्लादेश के ड्रोन अगर टू व्हीलर है तो भारत की जो ड्रोन लगाया भारत ने हेरोन, वो फोर व्हीलर है। तो इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना हैवी ड्रोन डिप्लॉयमेंट भारत ने तुरंत कर दिया इस खबर आने के बारह से चौबीस घंटे के बाद। पहले तो ये खबर रिजेक्ट ही कर दिया बांग्लादेशी ऑफिशियल ने, लेकिन अभी भी इस पे चल रही है बात। पाकिस्तानी इसमें मजे ले रहे हैं, जाहिर सी बात है। वो कह रहे हैं कि भारत की बांग्लादेश से भी तनातनी हो गई, हमसे तो है ही, चाइना से भी है, तो भारत घेर चुका है। लेकिन बेटा वही वाली बात है कि शेर अकेला ही रहता है जंगल में और कुत्ते झुंड में ही रहते हैं, बस यही जवाब है इसका।
टीबी टू बायरख्तर क्या है टीबी टू बायरख्तर? ये ड्रोन्स हैं, मैन्युफैक्चर्ड इन टर्की हैं। ये 12 ड्रोन बांग्लादेश ने ऑर्डर करे थे, 6 ऑपरेशनलाइज हो चुके हैं और बाकी आ रहे हैं। ऐसा भारत ने क्या कुछ करा है? ये सवाल है मेरा, मुझे नहीं पता अगर भारत ने कुछ करा है कि नहीं करा, लेकिन क्या भारत ने कुछ ऐसा करा है कि जिससे बांग्लादेश जिटरी हो गया है? कुछ लोग बात कर रहे हैं सोशल मीडिया पे बांग्लादेश आर्मी की कुछ movement, they are talking about some movement of the Bangladeshi army. Deployment की कोई बात नहीं कर रहा, ना कोई फॉरवर्ड डिप्लॉयमेंट की बात कर रहा है, ना कोई कह रहा है कि जी आ जाओ आ जाओ आ जाओ, the balloon is going up, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन बांग्लादेशी सोशल मीडिया पे अब यह डिस्कशन है कि इंडियन आर्मी ने अपना पॉस्चर जो है along the international border which is more than 4000 kilometres with Bangladesh, थोड़ा सा उसने शिफ्ट करा है। और यार इंडियन आर्मी इतनी बड़ी है, इट्स सो मैसिव दैट अगर eastern command which is based out of Fort William in Calcutta, अगर ईस्टर्न कमांड हल्का सा ऐसा हिलता है ना, तो आई कैन इमेजिन कि बांग्लादेश में लोगों का गला सूख रहा होगा if they have seen such a movement. मैं फिर आपसे कह रहा हूं, I don't want to you know tell you something that is not happening, so I am not aware if the Eastern Command is doing something like this, I am not aware. लेकिन ये क्या करना चाहते हैं ये ड्रोन्स डिप्लॉय करके? Is Bangladesh trying to pass a message और is Bangladesh trying to you know take retaliatory action against some perceived aggression? क्योंकि ये अचानक ये, ये लोग बोलना शुरू हो गए ना, हम इंडियन एग्रेशन के सामने ऐसा है, हम इंडियन एग्रेशन के सामने क्या एग्रेशन हुआ है? अगर इंडियन आर्मी एग्रेसिव हो जाती अभी तक, अगर इंडियन आर्मी एग्रेसिव हो जाती तो इस वक्त मैं बाय गॉड आपको बता रहा हूं, मोहम्मद यूनुस जो है वॉशिंगटन डीसी में होता, दुबका सा किसी बेसमेंट के अंदर चूहे की तरह। कौन एग्रेसिव हुआ मुझे तो समझ में नहीं आ रही इनकी बात। अच्छा, यहां पे आसाम में एक और चीज होती है। आसाम में बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड जो हैं एक नदी पार करते हैं और भारत की साइड में एक टेंपल बन रहा था, हिंदुओं का मंदिर बन रहा था, उसके कंस्ट्रक्शन को रोकने की ये लोग कोशिश करते हैं। कुछ लोग बना रहे होंगे टेंपल, तो फिर बीएसएफ जाती है और बीएसएफ बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड्स के साथ कुछ बातचीत करती है और मामले को सॉर्ट आउट करती है। मैं एक चीज यहां पे साफ बताना चाह रहा हूं, देखिए बीएसएफ, मैं बीएसएफ को जानता हूं आ, कुछ हद तक, आई अंडरस्टैंड, और मुझे यह भी पता है कि you know BSF tries to manage issues कि आउट ऑफ हैंड ना चले जाए मामला, क्योंकि बॉर्डर पे मामला आउट ऑफ हैंड जा सकता है। पर मुझे लगता है कि इस वक्त बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड्स को ये जितनी भी कैटल स्मगलिंग होती है, जितनी भी ह्यूमन स्मगलिंग होती है, जितने भी भारत में अवैध रूप से लोग आते हैं, इलीगल इमिग्रेंट्स आते हैं, कैटल की स्मगलिंग, ये सारा all is done with the blessings of the Bangladesh border guards.
Bangladesh Border Guards is a highly highly corrupt organisation और सारे जो स्मगलर्स के नेट हैं यहां पे बांग्लादेशी साइड में जितने भी स्मगलर्स हैं, राइट, वो सारे के सारे they are managed by the Bangladesh Border Guards. और Bangladesh Border Guards manages all these things कि इसको इतने पैसे इससे ले लो, इससे ले लो, अच्छा तुम यहां से निकलो, ये सारा का सारा बॉर्डर पे एक माफिया है बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड्स। अब मैं एक बात कहना चाहता हूं आपसे, अगर बांग्लादेश बॉर्डर गार्ड्स ये कर रहा है, जो कि मैं मानता हूं कर रहा है, और आके मंदिर की स्थापना भारत की धरती में रोकने की कोशिश करता है वो, तो क्या इस चीज का जवाब गोली से देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए? मैं आपसे पूछना चाहता हूं, और अगर आपको लगता है कि इसका जवाब गोली है तो आप कमेंट्स में लिखिए। I am not here to you know promote violence, right, that is not my aim, but I am just saying that अपनी जमीन को बचाने के लिए, अपने कल्चर, अपने धर्म को बचाने के लिए आपको शस्त्र उठाने पड़ेंगे, ये आपकी मजबूरी है। आज इन्होंने बॉर्डर पे बोला है कि तुम मंदिर, जबकि वो एरिया हमारा तो इंटरनेशनल बॉर्डर है, हमारा ऐसा लाइन ऑफ कंट्रोल थोड़ना है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल थोड़ना है। और अगर है भी तो क्या, अगर है भी तो क्या, लेकिन ये तो प्रॉपर इंटरनेशनल बॉर्डर है जिसमें बांग्लादेश ने भी हां बोली है, भारत ने भी हां बोली है। फिर भारत के अंदर आके ये सारा का सारा ड्रामा करना, क्योंकि वहां पे जो बॉर्डर है, it seems, जितना मैंने research करा है कि वो एक्चुअली रिवर है, वहां पे फेंस नहीं लग सकता क्योंकि पानी है वहां पे, तो ये स्पीड बोट से आए अंदर, एक मोटर बोट टाइप की नाव से ये लोग अंदर आए और यहां पे इन्होंने रोकने की कोशिश करी है। दोस्तों ये तो नहीं हो सकता यार। और मुझे लगता है कि home ministry should pass orders to the BSF to raise the temperature along the international border with Bangladesh. मुझे ऐसा लगता है कि अब वक्त आ गया है कि होम मिनिस्ट्री बीएसएफ को बोले कि थोड़ा सा ना टेम्परेचर बढ़ा दो। अभी इंडियन आर्मी को बीच में डालने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर इंडियन आर्मी फिर दोस्तों फिर वो मामला फिर हाथ से निकल जाएगा। जिस दिन इंडियन आर्मी बीच में पड़ गई, फिर then they will go inside Bangladesh and they will.
तो दोस्तों ये मैं अभी ड्रोन का नाम गिनाने लग जाऊँ, भारत के जो एक से एक ड्रोन है, तो आधा बांग्लादेश तो ड्रोन ताकत से ही मिट जाएगा भारत के। ऐसे ऐसे खतरनाक खतरनाक ड्रोन। हार्मिस ड्रोन, हार्मिस ड्रोन जो कि इसराइल यूज कर रहा है आतंकवादियों को टारगेट करने के लिए, वो ड्रोन भारत में बन रहा है। M Q nine predator drone सबसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वाला, वो अमेरिका से भारत ने चार बिलियन डॉलर में मंगाया। यार तुम ड्रोन की फाइट कर पाओगे भारत से? ये दो चार टर्किश खिलौने तुम्हें मुस्लिम देश के अलावा कौन देगा ही क्या यार, तो तुम खरीद क्या पाओगे और क्या तुम बना पाओगे ड्रोन वगैरह? ये दो चार खिलौने लेके उछल रहे हैं। वही है ना, बंदर के हाथ में जब बटेर लग जाता है तो ठीक है, कोई नई नई चीज आ जाती है, बच्चों को खिलौना मिल जाता है तो दिन भर उसी से खेलते हैं। मेरे साथ, मेरे को लग रहा है ऐसा सेम बांग्लादेश के साथ भी है। टर्की से ड्रोन मिल गया, आप सोच रहे हैं कि ये ड्रोन दिखा के भारत को डरा लेंगे। अरे भाई, भारतीय सेना के पास एक एक ऐसे चीज है, डीआरडीओ डेली research कर रही है, ये तिनके की तरह साफ कर देंगे अगर अपने पे आ गए। दस परसेंट ताकत भी अगर भारतीय सेना ने लगा दी। कौन कौन से बैलिस्टिक मिसाइल, क्या मैं इनको गिनवाऊं इन बांग्लादेशियों को, ठीक है। कौन कौन सी टेक्नोलॉजी भारत डेली टेस्ट कर रहा है, आप खुद ही इसी चैनल के माध्यम से न्यूज़ देखते हैं, ठीक है। और ये खिलौना लेके भारत को डराने की कोशिश कर रहे हैं, वो भी टर्किश मेड खिलौना, ठीक है, मतलब अजीब सी बात। खैर भारत इसको सीरियस ले रहा है। और जो मंदिर वाला इंसिडेंट हुआ है ये तो मतलब नाकाबिले बर्दाश्त है। उसी समय जितने भी वहाँ पे बांग्लादेशी गार्ड आए हुए थे, मैं ओपनली कह रहा हूँ, उनको वहीं पे खत्म कर देना चाहिए था। वह मतलब गाली निकल जाएगी, हमारे देश में हम मंदिर बना रहे हैं, तुम कौन है, तुम्हारी क्या औकात है रोकने वाली, ठीक है। ये गवर्नमेंट को इस पर सख्त एक्शन लेना चाहिए। वहाँ पे जो बांग्लादेशी सेना के लोग आए थे एटलीस्ट उनको गिरफ्तार करना चाहिए। वैसे तो सजाए मौत देनी चाहिए, लेकिन एटलीस्ट गिरफ्तार करो। वो आए और हमारे मंदिर को बनते टाइम रोका और फिर चले गए, ये क्या मतलब है यार, ये क्या है, मतलब समझ नहीं आ रही हमारी गवर्नमेंट और सेना का क्या माइंडसेट चल रहा है।